हारुफीक्स सैमसंग M10 ब्लेक एंड वाइट डिस्प्लेइ प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो कि कैसे आप जी आपने सैमसंग की डिवाइस में ब्लेक एंड स्क्रीन प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो डिवाइस हैं मसंग का ठीक है पुराना टीवी का जो ब्लेक एंड वाइड होते हैं उसका स्क्रीन जैसा यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है आपका स्क्रीन ब्लेक एंड हो चुका है त इसके वज़से आपको ये प्रॉब्लम फेस करना पर रहा है तो इस वीदियो को आँ तक देखें आपको बताँंगा क्या कै आपको चेक करना ए예요 किसे आपका प्रॉब्लमु सॉल्उफ होगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज भी कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है आप सेटिंग पर जाए ठीक है सेटिंग पर जाके दोस्तों डिस् कजसे नुखने आगा सिर्फ वाइट आपको शौरा उसके बाद आपको नीचे में जाना है डिजितल वसी एइंड पर रेंडकर करना है और उसके बाद आपको यहाफि डिस्पले पर जाना है और आपका adaptive brightness बन कर दिजए यहाँ पर आई comfort shield बन कर दिजए और visibility enhancement पर जाए तो यहाँ पर सारे setting out होना छाहिए यहाँड हाई contrast theme high contrast font highlight button color invention और सबसे important setting जो है color correction ठीक है तो इसको burn कर दीजिए तो इतना करने के बाद सब्सक्तों आपका problem solve हो जाएगा सारे साथ दुस्तों अपडेट कर लेना और सारे problem solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरगे से आपने mobile के black & white display problem solve कर सकते हैं उमीध करते आपको यह वीडियो परसें होगा, thanks for watching झाल झाल